हेलो दोस्तों तो एक नई वीडियो। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और इंग्लैंड के ऊपर। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान टी ट्वेंटी मैच सीरीज़ और टेस्ट मैच की सीरीज़ पाकिस्तान में खेली जाएगी, सही है। और पहले मरहले में जो है सात टी ट्वेंटी मैचेस खेले जाएंगे, फिर पाकिस्तान जो है न्यूजीलैंड चला जाएगा, फिर फिर वर्ल्ड कप है, फिर उसके बाद पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान और इंग्लैंड की सीरीज़ खेली जाएगी, जिसमें तीन टेस्ट मैचेस है, ठीक है। और ये ये सीरीज़ जो है चार वेन्यूज़ पे खेली जाएगी, जिस पे मुल्तान, रावलपिंडी, कराची और लाहौर, ठीक है। मुल्तान, रावलपिंडी और कराची जो है टेस्ट मैचेस की मेज़बानी करेंगे और कराची और लाहौर जो है टी ट्वेंटी की मेज़बानी करेंगे, ठीक है। अब आते हैं इंग्लैंड की तरफ से कि इंग्लैंड की तरफ से क्या चीज़ें हमें देखने को मिलेगी, क्या चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल इंग्लैंड के वाइट बॉल के कैप्टन जॉस बटलर जो है इंजरी की वजह से सीरीज़ में हिस्सा नहीं लेंगे, ठीक है। तो वो टी ट्वेंटी में कप्तानी करते हुए हमें नज़र नहीं आएंगे, ठीक है। लिविंगस्टन भी जो है इंजरी की वजह से बाहर हो गए, ठीक है। और सोर्सेज ज़राए तो ये बोल रहे हैं कि रॉय की भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक नहीं है, तो रॉय को शायद ड्रॉप कर कर और रॉय जो है वर्ल्ड कप में भी शायद इंग्लैंड की नुमाइंदगी ना करे, क्योंकि रॉय के लिए ये साल और पिछला साल काफ़ी ही पथेटिक गया और उनकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक नहीं आ रही, ठीक है। और मोइन अली जो होंगे वो टी ट्वेंटी में इंग्लैंड की कप्तानी करेंगे, जो हिस्टोरिकल दौरा है पाकिस्तान का, और सात टी ट्वेंटी मैचेस खेले जाएंगे लाहौर और कराची में। पाकिस्तान की तरफ से भी हमें शाहीन शाह अफरीदी शायद देखने को ना मिले, नसीम शाह की भी थोड़ी थोड़ी फिटनेस का इश्यूज़ है। और पाकिस्तान ये भी बोल रहा है कि पाकिस्तान जो है अपने नए फास्ट बॉलर्स को शायद ट्राई कर सकता है, जिसमें फ़हीम अशरफ को ट्राई करेगा और कुछ और मोहम्मद आमिर का भी चांस बन सकता है और शायद Wahab रियाज का भी चांस बन सकता है, ठीक है। सोर्सेज ज़रा ये बोले क्योंकि पाकिस्तान के पास जो बॉलिंग अटैक है वो इनएक्सपीरियंस है, ठीक है। मोहम्मद हसनैन को भी अभी अभी तक प्रॉपर ट्राई नहीं किया गया और साथ ही साथ शाहनवाज दहानी को भी रखेंगे, लेकिन सोशल ज़राए ये बोल रहे हैं कि Wahab रियाज और मोहम्मद आमिर की भी शायद वापसी हो सकती है अगर शाहीन शाह अफरीदी अवेलेबल नहीं होते, ठीक है। तो यही कुछ latest updates थी कि इंग्लैंड की तरफ से भी कुछ सर्टन प्लेयर्स बाहर हो गए हैं, मोइन अली जो है कप्तान होंगे और काफ़ी अच्छी एक्साइटिंग सीरीज़ हमें देखने को मिलेंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।